भारत और पाकिस्तान के बीच 1971 में हुए युद्ध पर बनी फिल्म बॉर्डर तो आप सभी को याद ही होगी। हम में से ना जाने कितने लोगों ने ये फिल्म कई बार देखी होगी। सनी देओल, सुनील शेट्टी, अक्षय खन्ना, पूजा भट्ट जैसे सितारों से सजी मल्टीस्टारर फिल्म बॉर्डर का निर्देशन जेपी दत्ता ने किया था। तीन नेशनल अवार्ड्स जीत चुकी बॉर्डर साल उन्नीस सौ सत्तानवे की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। इस फिल्म के गाने भी सुपरहिट हुए थे। कौन थी वो सुनील शेट्टी संग रोमांस करने वाली सुंदर लड़की? इसी का एक गाना था तो चलूं, जिसमें सुनील शेट्टी को अपनी पत्नी के साथ सुहागरात मनाते दिखाया जाता है। सुनील शेट्टी की पत्नी बनी वो लड़की आपको याद है? अगर नहीं तो चलिए हम आपको बताते हैं। सुनील शेट्टी की पत्नी के किरदार से करियर शुरू करने वाली ये हीरोइन Sharbani Mukherjee हैं। बॉर्डर शर्बानी की पहली फिल्म थी। इतनी बड़ी फिल्म से Bollywood में डेब्यू करने वाली शर्बानी आज इंडस्ट्री से गायब हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि शर्बानी ने बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट हैवान फिल्म में भी काम किया था। Sharbani Mukherjee मशहूर अभिनेत्री Rani Mukerji की कजिन हैं। मुखर्जी परिवार से होने के कारण शर्बानी से बहुत उम्मीदें थी, लेकिन बॉर्डर के बाद उन्हें ज्यादा फिल्में नहीं मिली। उन्होंने साउथ की फिल्मों का रुख किया। इतना ही नहीं, शर्बानी को भोजपुरी फिल्मों में भी देखा गया। शर्बानी ने कई फिल्मों में छोटे-मोटे रोल किए, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। धीरे-धीरे वो फिल्मों से दूर हो गईं। हालांकि पहली फिल्म में उनकी खूबसूरती ने लोगों के दिलों में जगह जरूर बना ली। उनकी नीली आंखें देख लोग दीवाने हो उठते थे। शर्बानी ने फिल्मों के कई विज्ञापन भी किए हैं, लेकिन दर्शकों को याद है तो आज भी उनका बॉर्डर का रोल ही याद है। शर्बानी की पहली Malayalam फिल्म राकिलिपट्टू बनने के सात साल बाद रिलीज हुई थी। ये डायरेक्टर प्रियदर्शन की पचासवीं फिल्म थी। शर्बानी Bollywood के साथ मलयालम और तमिल फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। शर्बानी ने पाकिस्तानी सिंगर शाजिया मंजूर के फेमस गाने Ghar Aaja Sonia में एक गूंगी भरी लड़की का रोल प्ले किया था। साल 2010 में शर्बानी ने सूफी परंजा कथा नाम के नॉवेल पर बेस्ड फिल्म में काम किया था। लेकिन आज वो फिल्मी पर्दे से दूर हैं और अब बहुत बदल गई हैं।